अगर हम बात करें electron की रेडियस एंड वेलोसिटी की, तो बोहर atomic model में हमको बेसिकली डेरिवेशंस इंपॉर्टेंट है, काफ़ी आते हैं डेरिवेशंस। डेरिवेशन में क्या क्या आता है, हमसे पूछा जाता है कि जो electron घूमता है उसका रेडियस निकालो, उसकी वेलोसिटी निकालो, उसकी kinetic एनर्जी निकालो, potential energy जैसे, और total energy निकालो। जैसे हमने रदरफोर्ड में निकाला था ना सारी एनर्जीज, वैसे ही हमें निकालना होता है, बट रदरफोर्ड का डेरिवेशन एग्जामिनेशन में कम आता है, नहीं आता है। बोहर में निकालने को चीज़ें आती हैं। तो एक्चुअल में क्या है, सबसे पहले हमें जो electron घूम रहा है हाइड्रोजन एटम है, जैसे हाइड्रोजन एटम है उसमें electron घूम रहा है, तो electron की, electron का रेडियस और electron की वेलोसिटी निकालनी है। देखो बच्चे, हमने बोहर मॉडल में भी रेडियस निकाला था, क्या, क्या आया था बच्चे, क्या आया था रेडियस बोहर मॉडल से, बताना कोई बच्चा है, पलटो कॉपी, बताओ,
यस सर। क्या सर?
बोलो बोलो।
रेडियस नहीं निकाल के
वेलोसिटी क्या आई थी, वेलोसिटी क्या आई थी?
अरे यार सारा हो गया।
सर वेलोसिटी आई थी under root under root.
sir velocity बता रहा हूँ, अंडर रूट में के ई स्क्वायर अपॉन में एम आर।
ठीक है अच्छे, बस तो ये वैल्यू हमारी रदरफोर्ड मॉडल से आई थी। तो एक्चुअल में क्या होता है कि ठीक यही वैल्यूज़ यूज़ करके हम आगे की वैल्यू डिराइव करते हैं। जो हाँ हाँ बोहर मॉडल
Sir ऊपर आपने बोहर मॉडल लिख दिया, पर
तो बोर ही
में
ये तो रदरफोर्ड से आई थी ना।
तो है भाई,
रदरफोर्ड से आई थी, बट इसका यूटिलाइजेशन हम बोहर में करेंगे, आगे की वैल्यूज़ को डिराइव करेंगे।
बोर वाले ने भी सही बोला है ना इसका मतलब।
देखो अच्छा, एक्चुअली क्या होता है, हर मॉडल वाला पुराने मॉडल को आगे चलाता है। तो ये रदरफोर्ड से वेलोसिटी की वैल्यू हमारे पास आई थी, तो इस वैल्यू से हम आगे चीज़ें डिराइव करेंगे। तो देखो अच्छा, एक्चुअली क्या होता है कि एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है एम वी आर, ये हमने इलेवन क्लास में पढ़ा था, ये होता है N H by two pi, ये होता है बच्चों। तो हम, हम दो चीज़ें यूज़ करेंगे, एक तो रदरफोर्ड से जो वेलोसिटी आई थी, दूसरा ये जो हमने सेकंड पोस्टुलेट लिखा था अभी। तो यहाँ पे एक काम करते हैं बच्चों, यहाँ से वेलोसिटी आ गई, यहाँ से भी वेलोसिटी निकाल लेते हैं, मास और रेडियस को नीचे भेज देते हैं। वेलोसिटी क्या आ जाएगा बच्चों, N H by two pi M R. इसको, इसको इक्वेट करा देते हैं। जब इन दोनों को इक्वेट करा देंगे बच्चों तो क्या आ जाएगा, K E square by M R is equal to N H by two pi M R. अब इसको, इससे मान लो रेडियस निकालना है, कैसे निकालोगे रेडियस बताओ, कोई बच्चा बताएगा कैसे, किस तरीके से रेडियस आएगा?
सर सबसे पहले स्क्वायरिंग बोथ साइड करो।
सर एमवीआर कौन सा फॉर्मूला है?
इलेवंथ क्लास में पढ़ा था बच्चे, अभी, अभी मत देखो, इधर देखो, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दें इसको, तो के E square by M R हो जाएगा, हो जाएगा N square H square by four pi square M square R square. एक आर से एक आर को क्या कर देंगे बच्चे, कैंसिल कर देंगे, एक क्या और एक एम से एक एम कैंसिल कर दो, और आर की वैल्यू निकालनी है, आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, उधर ले जाओ, आर क्या आ जाएगा बोलो,
एम से भी कर दो। सर मैं बताता हूँ ना,
N square H square
K E square Four pi E four pi square
Four pi square M K E square.
E square
तो ये रेडियस आ जाएगा बच्चों। अब अगर हमको रेडियस के अलावा अगर हमें वेलोसिटी निकालनी है, लास्ट क्लास में हम लोगों ने रेडियस और velocity of electron in hydrogen atom के बारे में स्टडी किया था। आज हम इसे आगे कंटिन्यू करेंगे। तो हमने रेडियस निकाला था, वेलोसिटी कैसे निकाल सकते हैं ये हम बता रहे थे। तो रेडियस का फॉर्मूला क्या आता है बोलो बच्चे, एन स्क्वायर एच स्क्वायर, बोलो बच्चों,
upon four pi square M
four pi square
M K E square.
K E square
M K E square, ये फॉर्मूला आ जाता है। अगर मान लो मुझे वेलोसिटी निकालनी है तो देखो बच्चे वेलोसिटी निकालनी है तो एंगुलर मोमेंटम होता है M V R is equal to N H by two pi. तो अगर मुझे वेलोसिटी निकालनी है तो मैं यहाँ से रेडियस निकाल लेता हूँ मान लो, या फिर मान लो रेडियस ना भी निकालें तो एक काम कर सकते हैं हम, वेलोसिटी की वैल्यू निकाल लेते हैं। वेलोसिटी क्या आएगा यहाँ से,
N H upon two pi M two pi M R.
ठीक है। अब वो जो रेडियस की वैल्यू यहाँ आई है वो यहाँ पुट कर देते हैं, N square H square upon four pi square M K E square. इससे एन से एक एन कट जाएगा, एक एच से एक एच कट जाएगा, एक पाई से एक पाई कट जाएगा, एक एम ये एम कट जाएगा, टू आ जाएगा। तो वेलोसिटी आ जाएगा two pi K E square by N H, ये आ जाएगा velocity of electron in hydrogen atom. तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें क्या क्या है बच्चे देखो, के तो one, one by four pi epsilon naught होता है जो स्टार्टिंग में था, E charge of electron, N is electron कौन से ऑर्बिट में है, और एच क्या है प्लैंक्स कांस्टेंट। तो ये दो चीज़ें बच्चों हमारे पास आई हैं, रेडियस और, अ, वेलोसिटी। अब इन दोनों चीज़ों से कुछ खास रिजल्ट्स निकलते हैं जो कि बताने ज़रूरी हैं। तो पहला रिजल्ट हम, अ, यहाँ कंसिडर करते हैं बच्चे, देखो एक्चुअली क्या है बच्चे, रेडियस एन स्क्वायर से वेरी कर रहा है। ये एक फर्स्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो कि हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अ, क्यों इंपॉर्टेंट है बताते हैं बच्चे। एक्चुअली क्या होता है कि मान लो बाकी सारी चीज़ों को हम लोग कांस्टेंट ले लें, इस सबको कांस्टेंट, क्योंकि आप हर चीज़ कांस्टेंट है। कैसे एच कांस्टेंट है, मास ऑफ electron कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है, चार्ज ऑफ electron कांस्टेंट है। तो इस, इस इक्वेशन को हम रीडिफाइन कर लेते हैं, रीडिफाइन कर लेते हैं और इस पूरी वैल्यू को हम लोग Are not ले लेते हैं। क्या ले, ले लेते हैं बच्चों? Are not, क्योंकि ये कांस्टेंट है ना, इन सब की वैल्यू पुट करके इसको are not बोल देते हैं। Are not बोल देते हैं, कई बार ए नॉट भी ले लेते हैं, तो कंफ्यूज मत हो जाना बच्चों, ठीक है, are not या ए नॉट. अब इसकी वैल्यू कांस्टेंट होती है। क्यों कांस्टेंट होती है? क्योंकि देखो इतनी सारी चीज़ें यहाँ फिक्स्ड है। क्या है इधर देखो, लेंथ कांस्टेंट कांस्टेंट है, मास ऑफ electron कांस्टेंट है, चार्ज ऑफ electron कांस्टेंट है। तो ये सारी वैल्यू पुट करने के बाद are not, मैं इधर are not ही बोल रहा हूँ बच्चों, ए नॉट नहीं लिख रहा। कहीं पे अगर आप देखो एनसीईआरटी में तो ए नॉट लिखा हो या मेरे नोट्स में कहीं ए not are not लिखा हो तो कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। इसकी वैल्यू हो जाती है बच्चों zero point five three angstrom approximately, ये वैल्यू आ जाती है। तो इससे क्या फ़ायदा है, इस फॉर्मूले से हमें क्या फ़ायदा मिलता है? इस फॉर्मूले से हमें ये फ़ायदा मिलता है बच्चों कि जैसे हाइड्रोजन एटम में electron है तो क्या वो हमेशा फर्स्ट ऑर्बिट में रहता है? नहीं। इधर देखो बच्चे, इधर देखो, जैसे मान लो हाइड्रोजन एटम है, उसमें electron आमतौर पे तो फर्स्ट ऑर्बिट में रहता है, बट कभी एक्साइट होकर ऊपर भी चला जाता है, उसको एनर्जी मिल जाए, सेकंड ऑर्बिट में चला गया। देखो इसको, ये n is equal to one first orbit और ये n is equal to second, second orbit. अब सेकंड ऑर्बिट में जो electron होगा उसका रेडियस क्या होगा, उसका रेडियस क्या होगा, वो किस फॉर्मूले से आएगा? इस फॉर्मूले से। यहां पर मैं आर एन लगा देता हूं, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, radius in nth orbit, radius in
N S orbit.
nth orbit, nth orbit ये क्या है, रेडियस इन, रेडियस इन बोलो फर्स्ट ऑर्बिट, First orbit, ये, ये क्या है, रेडियस इन एनथ ऑर्बिट।
R naught. तो नो मॉड
तो इसकी हेल्प से हम किसी भी ऑर्बिट में हमें रेडियस पूछा हुआ हो, जैसे मान लो मुझसे कहे कोई कि electron सेकंड ऑर्बिट में घूम रहा है, किस ऑर्बिट में घूम रहा है? सेकंड, मतलब हाइड्रोजन एटम में जो electron था वो किसी तरीके से एक्साइट हो गया। क्या हो गया बच्चों? एक्साइट। एक्साइट होकर वो हायर ऑर्बिट में जंप कर गया, जंप कर गया और सेकंड ऑर्बिट में घूम रहा है। अब उसका रेडियस क्या होगा, तो ये हो जाएगा आर एन, यहाँ पे टू का स्क्वायर हो जाएगा और ये are not की जगह क्या हो जाएगा, zero point five three angstrom. तो उससे जो electron घूम रहा होगा सेकंड ऑर्बिट में, उसका उस टाइम पे क्या रेडियस होगा, हम इस फॉर्मूले की हेल्प से निकाल सकते हैं। तो इसे आप लोग लिख लो बच्चे। यहाँ पर जैसे कि हमने इस वैल्यू को, इस वैल्यू को are not ले लिया, पूरी की पूरी वैल्यू को, ये पूरी वैल्यू को हमने क्या ले लिया, are not ले लिया और ये इक्वेशन बना दी। तो इस are not, ये are not क्या है, रेडियस इन फर्स्ट ऑर्बिट। इसको are not के, are not को एक और नाम देते हैं बच्चे, are not को हम बोलते हैं बोहर रेडियस। क्या बोलते हैं? बोहर रेडियस भी बोलते हैं कई बार, तो बोहर रेडियस भी बोलते हैं are not को। अच्छा, एक्चुअल में क्या है बच्चे, यहाँ पर इस फॉर्मूले की हेल्प से अगर हाइड्रोजन एटम electron कहीं भी हो, हम उसका रेडियस निकाल सकते हैं कि कितना उसका रेडियस होगा।
तो हम चेक करते हैं एक बार। तो जैसे मान लो आर वन, आर वन मतलब कि electron फर्स्ट ऑर्बिट में, फर्स्ट ऑर्बिट को क्या कहते हैं? ग्राउंड स्टेट। क्या कहते हैं?
Ground state.
देखो अच्छे, जब हम लोग, अ, इलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री में एक्साइटेशन वगैरह पढ़ते हैं तो मैं आपको बताता हूँ। देखो ये हाइड्रोजन एटम है, उसका बेसिकली घर कौन से ऑर्बिट में होता है? फर्स्ट में होता है, सेकंड में होता है, थर्ड में होता है? फर्स्ट में, जिसमें उसका घर होता है एक्चुअल में, उसे कहते हैं ग्राउंड स्टेट। क्या कहते हैं?
Ground state.
Ground state. फिर क्योंकि हाइड्रोजन एटम के अंदर एक ही electron होता है, हमने पढ़ रखा है कि electron अरेंजमेंट कैसी होती है, आपको पता होगा। टू एन स्क्वायर फॉर्मूला वगैरह पढ़ा है ना आप लोगों ने। फर्स्ट ऑर्बिट में दो electron होते हैं, सेकंड में आठ होते हैं, ऐसे करके अरेंजमेंट पड़ी हुई है। तो उस, उसमें ग्राउंड स्टेट में electron रहता है, फर्स्ट ऑर्बिट में रहता है। अगर वो एक्साइट होकर किसमें चले जाए, सेकंड में जा सकता है, थर्ड में जा सकता है, मतलब अपने से हायर में जा सकता है। सेकंड, थर्ड, फोर्थ एक्साइटेशन के बारे में आपने शायद पढ़ा हो। तो अगर फर्स्ट ऑर्बिट में है तो यहाँ पर एन की जगह क्या हो जाएगा, बोलो, One square are not, तो क्या आ जाएगा अच्छा, zero point five three angstrom.
One.
अच्छा, अगर सेकंड ऑर्बिट में है तो कितना हो जाएगा यहाँ पर, टू का स्क्वायर हो जाएगा, टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, four, Four into R naught कितना हो जाएगा, कोई बच्चा बताएगा इसको जल्दी से,
Four. Two point one two.
Two point two one two angstrom. ऐसे ही किसी भी ऑर्बिट में फर्स्ट सेकंड थर्ड किसी भी ऑर्बिट में आप निकाल सकते हो। जो रेडियस है वो एन स्क्वायर से वेरी करता है। इससे हमें एक चीज़ पता चलती है कि रेडियस क्वांटाइज्ड है। अभी क्वांटाइज्ड का मतलब क्या होता है, देखो अच्छे, क्वांटाइज्ड का मतलब कि स्पेसिफिक ऑर्बिट में ही electron घूमता है, ऐसा नहीं कि रैंडमली किसी भी ऑर्बिट में electron घूम ले, मतलब फिक्स्ड ऑर्बिट है। क्या है? फिक्स्ड। मतलब अगर electron फर्स्ट ऑर्बिट में घूमेगा इसका रेडियस ऐसा होगा, सेकंड में घूमेगा तो ऐसा होगा, थर्ड में ऐसा। ऐसा नहीं है कि electron ऑर्बिट में घूम रहा हो तो उसका रेडियस कुछ भी हो, रैंडम, रैंडम नहीं होगा, फिक्स्ड रेडियस होगा। समझे या नहीं समझे बच्चे?
Yes.
तो ये बोर मॉडल कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, ये एज पर बोर मॉडल है, ये नया, नया कोई मॉडल नहीं बता रही है, बोर मॉडल के बारे में ये डिस्कशन किया गया बच्चे। तो ये सारी की सारी चीज़ें बोर मॉडल से एसोसिएटेड हैं। अगर हम कहें रेडियस कैसे वेरी करता है तो बच्चे एन स्क्वायर से वेरी करता है। एन स्क्वायर किससे वेरी करता है मतलब कैसे, one ratio four ratio nine ratio sixteen ratio twenty five, ऐसा रेशियो चलता है। ये किसका रेशियो होता है? ये स्क्वायर्स का रेशियो होता है, स्क्वायर। जहाँ भी स्क्वायर वाली इक्वेशन होती है इस तरीके से रेशियो वेरी करता है। तो ये बच्चों इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब एग्जामिनेशन में क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं अगर रेडियस से एसोसिएटेड हो, तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि बता दो भाई हाँ, थर्ड ऑर्बिट में क्या रेडियस होगा। कई बार ऐसा नहीं बोलते थर्ड ऑर्बिट में क्या रेडियस होगा, कई बार बोल देते हैं सेकंड एक्साइटेड स्टेट में क्या रेडियस होगा या फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में क्या रेडियस होगा। जैसे मान लो मैं ही एक क्वेश्चन पुटअप करता हूँ आपके सामने कि बताओ हाइड्रोजन एटम में electron घूम रहा है और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में क्या रेडियस होगा। फर्स्ट ऑर्बिट नहीं, first excited state.
Two point one two.
देखो अच्छे, अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक्साइटेड स्टेट्स क्या होती हैं आप लोगों को जानना जरूरी है। ये हाइड्रोजन एटम में फर्स्ट ऑर्बिट होता है, ये सेकंड ऑर्बिट होता है।
तो जब electron एक्साइट होता है, एक्साइट होकर सबसे पहले यहाँ जंप करता है, तो सेकंड ऑर्बिट को हम क्या कहते हैं? फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। क्या कहते हैं? फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। समझे बच्चे? तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ बच्चे, जल्दी से बताओ, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में क्या रेडियस हो गई? या फिर एक काम करो, नहीं, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में, सेकंड एक्साइटेड स्टेट में आपको रेडियस में पूछ रहा हूँ, निकालो बच्चे,
Two point one two angstrom four point seven seven
हाँ
ठीक है। सेकंड एक्साइटेड स्टेट में electron का रेडियस पूछा हुआ है, तो हम सीधे सीधे ये फॉर्मूला यूज करेंगे और are to निकालेंगे, आर थ्री निकालेंगे, are three निकालेंगे, क्योंकि सेकंड एक्साइटेड स्टेट मतलब क्या होता है?
R three
थर्ड ऑर्बिट, थर्ड ऑर्बिट। तो थ्री का स्क्वायर are not कर देंगे, निकल जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि रदरफोर्ड ने भी सारी वैल्यूज दी थी रेडियस की, वेलोसिटी की, बट ऐसा क्या फ़र्क था रदरफोर्ड और बोहर में, जो बोहर ज़्यादा बेटर था, रदरफोर्ड उसके आगे इतना बेटर नहीं था। देखो बच्चे, एक, एक बार हम देखते हैं रदरफोर्ड की वैल्यूज़ पे। कोई बच्चा बताएगा रदरफोर्ड में रेडियस कितना आया था? रदरफोर्ड मॉडल के हिसाब से रेडियस क्या आया था? रेडियस ऑफ electron क्या आया था
Radius बता।
बताओ?
सर we square नहीं K E square upon M M V square.
ये आया था पक्का?
हाँ रूट रूट नहीं आएगा मेरे ख्याल से।
देख लो, कोई नहीं, अच्छा हमने चेक कर लेते हैं। जैसे रदरफोर्ड ने मॉडल क्या लगाया था बच्चे?
V is equals to
K E square by R square M square by R. तो अगर रेडियस निकालना है ये कट जाए, K E square by M V square, ये मान लो आ गया।
हाँ
मैंने याद नहीं कर रखा, अच्छा मेरे को डेरिवेशन से ही मैं कर पाता हूँ।
रूट रूट नहीं आ रहा।
तो अब ये जैसे मान लो ये फॉर्मूला हमारा आता है। अब इस फॉर्मूले में एक, एक चीज़ की कमी थी बच्चों, अगर आपको electron का रेडियस चाहिए, के तो बच्चे कांस्टेंट है वही one by four pi epsilon naught, charge of electron constant ये भी पता है हमको, मास भी कांस्टेंट है, बट वेलोसिटी ऑफ electron कैसे पता चले?
एम we
अगर रेडियस चाहिए तो वेलोसिटी पता करनी पड़ेगी, और वेलोसिटी चाहिए तो रेडियस पता करना पड़ेगा, और हमको तो दोनों ही नहीं पता चल सकते। फॉर्मूला ऐसा था जो लॉजिकल था, बट फॉर्मूले के साथ एक प्रॉब्लम ये थी कि फॉर्मूला था तो सही, बट किस तरीके से उसकी वैल्यूज़ निकाली जाए। हमको क्वांटिटेटिवली मतलब वेलोसिटी की वैल्यू या रेडियस की वैल्यू कोई वैल्यू पता नहीं थी। अगर आप किसी भी एक की क्वांटिटेटिवली वैल्यू पता नहीं कर सकते हो, जैसे हाइड्रोजन एटम में electron घूम रहा है तो कैसे उसकी वैल्यू निकालोगे? बोहर ने फिर ऐसा क्या किया जो वैल्यू आ गई? देखो बच्चे, बोहर ने ना स्टैटिस्टिकली ये बताया कि एंगुलर मोमेंटम जो होता है किसके बराबर होता है? N H by two pi.
Five
बोहर के मॉडल ने स्टैटिस्टिकली ये बताया। अब आप कहोगे कि सर क्या हम एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन कर सकते हैं? जैसे अगर मान लो हाइड्रोजन एटम electron घूम रहा है, उसकी वैल्यू एक्सपेरिमेंटली निकाल लो, पॉसिबल नहीं है बच्चे। एक्चुअली क्या है कि जो हायर लेवल की फिजिक्स होती है वो एक्सपेरिमेंटल से ज़्यादा स्टैटिस्टिकल हो जाती है। अब आप कहोगे सर ये क्या होता है? जो सिर्फ पन्ने पे सॉल्व होती है, जो देखी शायद नहीं जा सके। ब्लैक होल बहुत साल पहले ही पता लगाया गया था और उसको पता एक्चुअल में देखने में और देखने में भी मतलब वैसे फिजिकली उसको जानने में आज तक हम नहीं जान पा रहे, जबकि थियोरेटिकली जान पा रहे हैं।
सर देखा थोड़ा लेकिन
आगे की जो हायर फिजिक्स होती है वो थोड़ी अजीब होती है, थोड़ी नहीं बहुत अजीब होती है। मेरे को भी बहुत अजीब लगती है। कारण क्या है कि वो सिर्फ मैथमेटिकल होती है। मतलब आप, आप ये कहोगे कि मैथमेटिकली ऐसा होता है तो वैसा होता है, फिर वैसा होता है, ऐसा होता है, उसका एक्सपेरिमेंटेशन बहुत डिफिकल्ट होता है।
सर लेकिन ब्लैक होल का मैथमेटिकली क्या लेना देना?
<laughs> हर फिजिक्स की चीज़ का मैथमेटिकल लेना देना होता है बच्चे। पहले जो फिजिक्स बनी थी वो ऐसे बनी थी कि पहले हमने एक्सपेरिमेंट देखे, उसकी मैथमेटिक बनाई गई। जब फिजिक्स डेवलप हुई तो फिजिक्स की डेवलप की कहानी ये थी कि हम फिनोमिना देखते थे, फिर उसकी थ्योरी बना देते थे। पहले हम पहले देखते हम एक्सपेरिमेंट फिनोमिना थे, फिर उसकी थ्योरी बनाते थे, फिर हम आगे बढ़ते गए बढ़ते गए, फिर एक ज़माना ऐसा आ गया अब हम चीज़ देखते नहीं है, उसकी थ्योरी पहले बना देते हैं और एक्चुअली क्या है जब चेक करते हैं एक्सपेरिमेंटली तो वैसे निकलती है। जैसे अगर हम बात करें डी ब्रॉगली की, तो हमने आपको लास्ट चैप्टर में बताया था डुअल नेचर में डी ब्रॉगली ने कहा था कि हर चीज़ का कैसा नेचर है, डुअल नेचर है। तो उसने कहा था कि हमारा भी डुअल नेचर है, हम भी जब चलते हैं तो वेव की तरह चलते हैं। तो उसने बोल तो पहले दिया, बट उसका एक्सपेरिमेंट जब डेविसन एंड जर्मर ने करके देखा, तो उन्होंने electron को चला कर देखा तो electron सीधा नहीं चल रहा था, कैसे चल रहा था, वेव की तरह। तो एक्सपेरिमेंटली वो चीज़ें बाद में प्रूफ हुई। तो फिजिक्स दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से चलती है, ठीक है। अब हम आगे की टॉपिक स्टडी करते हैं। तो वेलोसिटी जो होती है electron की वो वन बाय एन से वेरी करती है। ये अभी हमने एक्सप्रेशन देखा था, उसके हिसाब से मैंने लिखा है। तो जिसका मतलब कि जो electron अगर फर्स्ट ऑर्बिट में अगर चक्कर लगाएगा तो उसकी वेलोसिटी अगर एन कम है तो वेलोसिटी क्या होगी, हायर होगी। जैसे जैसे उसका ऑर्बिट बढ़ता जाएगा उसकी वेलोसिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। बट वेलोसिटी के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में उतने ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं बच्चे आगे kinetic energy of electron पे। तो kinetic एनर्जी क्या होता है, हाफ एम we square होता है। तो मैं एक काम करता हूँ, आपको मैं दे देता हूँ, आप करोगे, क्योंकि वेलोसिटी की वैल्यू हमने निकाल ली है, आप पुट करोगे करोगे। फिर ऐसे ही potential energy क्या होती है, potential energy देखो K Q one Q two by R होता है। तो एक चार्ज क्या हो गया electron और एक चार्ज क्या हो गया प्रोटॉन। ध्यान रखना अच्छा, potential energy में साइन वही लेते हैं जो वो एक्चुअल में होता है। जब हम लोग फोर्स का फॉर्मूला लगाते हैं तो मॉड में लेते हैं, साइन पॉजिटिव लेते हैं। potential energy में जैसे एक प्रोटॉन है, क्योंकि हाइड्रोजन एटम में कितने दो चार्ज होते हैं, कौन कौन से, एक प्रोटॉन होता है और एक
वो सॉरी electron होता है।
एक प्रोटॉन होता है और एक electron होता है। तो ये electron का चार्ज माइनस ई, प्रोटॉन का चार्ज प्लस ई। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, minus K E square by R. अब आपको किसकी वैल्यू पुट करनी है इसके अंदर? इसके अंदर जो रेडियस निकाला है वो पुट करना है, इसके अंदर जो वेलोसिटी निकालनी है वो पुट करना है। फिर आपको क्या करना है बच्चों, फाइनली total energy निकालनी है और kinetic और potential को ऐड करके ओवरऑल वैल्यू लिखनी है। तो जल्दी से करो बच्चे, मैं बाद में करूँगा। अच्छा, हम वैल्यूज पुट करते हैं हम जल्दी जल्दी से। और हाफ एम we square, मैंने वी के लिए यहाँ लिख दिया, इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, four pi square K square E की पावर फोर, we square हो जाएगा, एन स्क्वायर एच स्क्वायर।
Pi square k square.
तो कुछ कटेगा, ये कट जाएगा टू, क्या आ जाएगा ये
Two m pi square k k square k square e की पावर four upon में n square h square h square.
two M pi square K square E के power four by N square H square आ जाएगा, ठीक है। potential energy ये है हमारा, आर के वैल्यू मैंने यहाँ लिख दी है, पुट करनी है, माइनस के ई स्क्वायर, are का वैल्यू क्या हो जाएगा ये N square H square four pi square M K E square, क्या हो जाएगा बच्चे, minus four M pi square K, ये क्या है एम
Sorry यार।
एम के के ई स्क्वायर, ठीक है,
सही है सही है सर।
के स्क्वायर ई की power four N square H square. ध्यान रखना थोड़ा लंबी वैल्यूज हैं तो याद बात तो होती नहीं पहली बात, दूसरी बात लिखने में भी कई बार गड़बड़ हो जाती है। अब इसको हम दोनों को ऐड कर देंगे तो बाकी सारी चीज़ें तो सेम है बच्चे, कॉमन है ये और ये तो कॉमन ही रहेगा,
माइनस टू और पूरी पावर
ठीक है। ये टू है और ये माइनस फोर है तो क्या आ जाएगा माइनस टू, बाकी तो जो वैल्यू है वो एज it is same आ जाएगी, ये आ जाएगा।
और पूरी
अब देखो बच्चे यहाँ पर भी आप सेम बात है, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, जो वैल्यू kinetic एनर्जी की होती है वही total energy की होती है, बट total energy क्या होती है, नेगेटिव होती है, और potential energy क्या होती है, टू टाइम्स होती है। तो ये है, देखो बच्चे ऑल दो हमारे लिए kinetic एनर्जी और potential energy इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट total energy है, ठीक है बच्चे। इसे मिटाते हैं और आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग अगर मान लो total energy जैसे electron की निकाली तो मास ऑफ electron कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है, इन सब कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो हाइड्रोजन एटम में जो electron की total energy है इसको मैं कई बार ई एन भी लिख सकता हूँ, तो मैंने इसकी वैल्यू पुट कर दी तो ये हाइड्रोजन एटम में electron की total energy आ गई। अब अगर electron वोल्ट में लेंगे तो ये आएगा और जूल में लिखेंगे तो ये आएगा, बट मोस्टली जब हम हाइड्रोजन एटम की स्टडी करते हैं तो हम electron वोल्ट ज़्यादातर यूज़ करते हैं। यहाँ पर एन क्या है बच्चों, मतलब कौन से ऑर्बिट में है। जैसे मान लो हम एक टर्म यूज करते हैं एनर्जी लेवल्स। अब ये क्या होता है?
सर ये ई एन और total energy same चीज़ है ना?
हाँ अच्छा, total energy और ई सेम चीज़ है। एनर्जी लेवल्स एक टर्म यूज करते हैं। देखो जैसे मान लो हाइड्रोजन एटम में electron है, ये हमारा न्यूक्लियस है, जो electron है वो फ-, ये फर्स्ट ऑर्बिट में भी घूम सकता है, किसी भी ऑर्बिट में, सेकंड ऑर्बिट में भी घूम सकता है, थर्ड ऑर्बिट में भी घूम सकता है, फोर्थ ऑर्बिट में भी घूम सकता है, किसी भी ऑर्बिट में घूम सकता है, एक्साइट होके जा सकता है। मतलब वैसे तो ग्राउंड स्टेट में ही रहता है, अपने घर पे ही रहता है। जो फर्स्ट ऑर्बिट होता है उसे क्या कहते हैं? ग्राउंड स्टेट। एक्साइट होके ऊपर जा सकता है। तो अगर electron फर्स्ट ऑर्बिट में होगा तो उसकी एनर्जी क्या होगी बच्चे? यहाँ पर वन पुट कर देंगे, minus thirteen point six by one का स्क्वायर क्या आ जाएगा? Minus thirteen point six electron volt. Second orbit में क्या होगा? Minus thirteen point six by two का स्क्वायर क्या आ जाएगा? ये माइनस थ्री पॉइंट फोर आ जाएगा। अब आप सोचो कि मैंने इतनी जल्दी कैसे लिख दिया, आपको याद रखना है बच्चे सारी वैल्यूज आपको याद रखनी, करना नहीं, एग्जाम में करने मत बैठ जाना। थर्ड ऑर्बिट में electron होगा, उसकी वैल्यू यहाँ पर थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, ये हो जाएगा minus one point one five electron volt. और फोर्थ ऑर्बिट में अगर electron होगा, होगा तो उसकी एनर्जी होगी फोर का स्क्वायर, जो कि हो जाएगा minus zero point eight five electron volt. ये चारों ऑर्बिट में जो electron की एनर्जी है वो याद करनी पड़ेगी आपको, ये सारी की सारी वैल्यूज। ठीक है बच्चों, लिख लो इसको। क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक electron है हाइड्रोजन एटम में, मतलब वो अगर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चला जाए तो उसमें electron की kinetic और potential energy क्या होगी। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट मतलब सेकंड ऑर्बिट। अब सेकंड ऑर्बिट में total energy कितनी होती है?
Three point three
Minus three point four total energy होती है
माइनस ये प्लस में हो जाएगी पर
minus three point four electron volt. तो हमने आपको एक चीज़ बताई थी, जितनी total energy होती है उतनी ही kinetic एनर्जी होती है, बट वो पॉजिटिव में होती है। और potential energy ट्वाइस होती है बट वो नेगेटिव में होती है। तो ये ध्यान रखना बच्चे जरूरी है। अब हम थोड़ा आगे मूव करते हैं, ठीक है। देखो अच्छा, ये तो बेसिक क्वेश्चंस हैं, खैर अभी हम लोग काफ़ी और क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो अब हम थोड़ा ट्रांजिशन का पार्ट देखते हैं। ट्रांजिशन इधर देखो बच्चे, इसके बाद से बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हमें करने होंगे, बहुत सारे न्यूमेरिकल लगातार, तो हम चालू कर रहे हैं। तो ट्रांजिशन का पार्ट क्या है बच्चों, देखो अगर मान लो ये electron अपनी ग्राउंड स्टेट में है, यहाँ एनर्जी कितनी होगी, minus thirteen point six electron volt, बात नहीं बच्चे, ठीक है। सेकंड ऑर्बिट में है तो electron की एनर्जी होगी minus three point four electron volt. Third orbit में है तो electron की एनर्जी होगी minus one point five one electron volt. Fourth orbit में है तो electron की एनर्जी होगी minus zero point eight five electron volt. अच्छा, मैंने और ज़्यादा ऑर्बिट क्यों नहीं लिखे, क्योंकि एग्जामिनेशन में इतना ही आता है यार, ज़्यादा ऑर्बिट का डिस्कशन नहीं होता है, ठीक है। अब electron मान लो एनर्जी लेके कैसे भी एक्साइट होके मान लो थर्ड में चला गया, किसी ऑर्बिट में चला गया, मान लो थर्ड में चला गया। अब एक्साइट हो तो गया, बट कब तक होगा भाई? अगर मान लो हरी है, इसकी घर से लड़ाई हो जाए, कहते मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ भाई, आधे दिन के लिए बाहर घूमने लग गया, बट फाइनली घर पे ही आना पड़ेगा उसको, भाई कहाँ भागेगा?
टाइम ही नहीं लगा।
तो अब वहाँ से वो वापस इधर देखो अच्छे, वहाँ पे वो वापस जंप करेगा तो वापस जंप करेगा तो जितनी एनर्जी लेके वो एक्साइट हुआ था वापस जब जाएगा तो उतनी ही एनर्जी की रेडिएशन रिलीज करेगा। तो अब ये जब वापस जंप करेगा तो जित-, जो एनर्जी डिफरेंस है, एनर्जी जितनी एनर्जी डिफरेंस लेके ऊपर गया था उतनी एनर्जी डिफरेंस का रेडिएशन एमिट करेगा। अब इस ऑर्बिट और इस ऑर्बिट में एनर्जी डिफरेंस क्या है बच्चे, तो एनर्जी डिफरेंस है तो हम दोनों को माइनस करेंगे, माइनस करेंगे, किसको किससे माइनस करेंगे, डेल्टा ई निकालना है। तो हमेशा हायर से लोअर को माइनस किया जाता है।
बड़े
इसमें हायर कौन सा लोअर कौन सा बताना, बड़ा कौन सा छोटा कौन सा है।
minus one point five one minus one point five one
देखो जो नेगेटिव में कम होता है वो बड़ा होता है, E three minus E one, मान लो थर्ड से फर्स्ट में आ रहा है डायरेक्टली, ठीक है। वैसे electron कहीं से भी कहीं पे भी आ सकता है, मान लो electron गलती से एक्साइट होकर कहीं चला जाए, थर्ड से हो सकता है सेकंड में आए, फिर सेकंड से फर्स्ट में आए, थर्ड से फर्स्ट में आ जाए, किसी से भी कहीं से भी जंप करेगा, बट आएगा तो घर पर ही फाइनली, मतलब कभी ना कभी तो उसको घर पे आना ही पड़ेगा, मतलब ग्राउंड स्टेट में आना पड़ेगा, घर मतलब ग्राउंड, Ground state.
ठीक है sir.
तो एनर्जी डिफरेंस कितना होगा बच्चे, minus one point five one electron volt minus minus thirteen point six electron volt. बताना बच्चे डिफरेंस क्या आएगा इसका जल्दी से,
Minus minus plus minus twelve point zero nine.
twelve point zero nine electron volt ये आ जाएगा एनर्जी डिफरेंस। तो जब, जब electron जंप करेगा तो ये इस रेडिएशन की एनर्जी इतनी, ये, ये रेडिएशन निकलेगा उसकी एनर्जी इतनी होगी। अब हमसे क्वेश्चन में एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कैसे आता है, मान लो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन ये दे दिया कि जो electron है, जो electron है वो जंप कर रहा है, कहाँ से कहाँ जंप कर रहा है, मान लो क्वेश्चन आ गया electron जंप कर रहा है थर्ड ऑर्बिट से ground state, मतलब फर्स्ट ऑर्बिट, तो जो रेडिएशन रिलीज होगा उसकी फ्रीक्वेंसी या फिर वेवलेंथ पूछी, कुछ भी एक चीज़ पूछ ली तो कैसे निकालेंगे बच्चों।
First
तो हमको पता चल गया ये रेडिएशन जो निकल रहा है उसकी एनर्जी इतनी होगी, और energy क्या होती है, E is equal to H nu या एच सी बाई लैम्डा होती है।
equals to H nu
बट इसमें एक प्रॉब्लम जरूर है बच्चों, क्या प्रॉब्लम है, ये जो फॉर्मूला है ये जूल में चलता है
इसको E upon
और ये electron वोल्ट में है। तो देखो बच्चे, हम ऑब्वियसली बात है कन्वर्जन कर लो, electron, electron volt को चाहे जूल में कर लो, जूल को चाहे electron वोल्ट में कर लो।
divide by E
तो अगर इस फॉर्मूले को हम electron वोल्ट में कन्वर्ट करना चाहिए, यहाँ तो इसको, इसको जूल में कर दो या इसको, अगर इसको electron वोल्ट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो ई से डिवाइड कर दो। अब ये फॉर्मूला हमारा किसमें बन जाता है, electron volt में बन जाता है।
electron volt
तो ऐसे भी कर सकते हो। तो चलो बच्चों, मैं आपको ये क्वेश्चन करने को दे ही देता हूँ कि बताओ भाई, अगर electron थर्ड ऑर्बिट से ग्राउंड स्टेट में जंप कर रहा है तो क्या फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मैं आप लोगों से पूछ लेता हूँ, फ्रीक्वेंसी क्या एमिट होगी बताओ, फ्रीक्वेंसी क्या फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन एमिट होगा बताओ। चलो कि मैंने आपको क्वेश्चन दिया है कि जब electron ट्रांजिशन करेगा तो जो रेडिएशन निकलेगा उसकी वेवलेंथ क्या होगी, तो हम ये फॉर्मूला लगा दें, फ्रीक्वेंसी पूछिए तो ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। ये जो एनर्जी ऑफ रेडिएशन होता है और ये किसके बराबर होगी, जितना एनर्जी गैप है इन दोनों का। तो ये कितना है बच्चों, एक काम करते हैं थोड़ा स्पेस ले लेते हैं, यहाँ से मिटा देते हैं इसको, थोड़ा स्पेस मिल जाएगा। तो एनर्जी डिफरेंस 12.09 electron volt, इसको हमने
फोन आ रहा है इसी पर।
इसको हमने इसे डिवाइड किया, ये भी electron वोल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। H six point six into ten की power minus thirty four, frequency charge of electron one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे बच्चे, फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। फ्रीक्वेंसी जो होती है हर्ट्स में आ जाएगी, ठीक है, जैसे आप लोग ने किया होगा मैथमेटिकली, आप ढंग ढंग से कर लोगे, मुझे पता है, ठीक है।